तो hello friends, welcome to the channel Tricky Brain. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम एक नोटिस के बारे में देखेंगे जो कि 17 फरवरी 2022 को जारी हुई है। यह नोटिस स्थानीय परीक्षाओं को ऑनलाइन कराए जाने के संबंध में है। तो वीडियो बहुत खास होने वाला है, तो वीडियो के अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए देखते हैं इस नोटिस में क्या लिखा है। तो यह जो नोटिस है यह संयुक्त संचालक जी के द्वारा सेंट फ्रांसिस उच्चतर माध्यमिक विद्यालय बिलासपुर के प्रबंधक जी को भेजा गया था। इसमें क्या बोला गया है, शालाओं की स्थानीय परीक्षा ऑनलाइन लेने बाबत। इस नोटिस में क्या लिखा है देख लेते हैं। इसमें लिखा है, वर्तमान में कोरोना महामारी के कारण समस्त विद्यालयों में सभी प्रकार की पढ़ाई ऑनलाइन हुई है और शालाओं की परीक्षा ऑफलाइन लिया जा रहा है। उक्त संबंध में पालकों एवं छात्र छात्राओं ने उनके समक्ष उपस्थित होकर समस्त शासकीय एवं अशासकीय शालाओं की स्थानीय परीक्षा ऑनलाइन लेने के लिए पत्र प्राप्त हुए हैं। अतः समस्त शासकीय एवं अशासकीय शालाओं की स्थानीय परीक्षाएँ ऑनलाइन लेने एवं बोर्ड की परीक्षाएँ बोर्ड के नियमानुसार लेने हेतु तत्काल आवश्यक कार्यवाही करने संबंधी निर्देश प्राप्त हुए हैं। उक्त संबंध में संचालक महोदय लोक शिक्षण रायपुर द्वारा दिए गए निर्देशानुसार स्थानीय व्यवस्था एवं कोरोना महामारी को ध्यान में रखते हुए समस्त स्थानीय परीक्षाएं ऑनलाइन संचालित किए जाएं। यह आदेश किसके द्वारा देख सकते हैं, यह पत्र किसके द्वारा जारी किया गया, संयुक्त संचालक शिक्षा संभाग बिलासपुर छत्तीसगढ़ के द्वारा सत्रह फरवरी 2022 को जारी किया गया था। परंतु इस पत्र की सच्चाई क्या है यही इस वीडियो में हम देखेंगे। देखिए, यह जो न्यूज़पेपर है यह दैनिक भास्कर से लिया गया है। इस न्यूज़ को पढ़ के हमें उस पत्र की सारी सच्चाई समझ में आ जाएगी। इसमें लिखा है, यह पत्र जारी होते ही बिलासपुर विधायक शैलेश पांडे ने कहा, उनके प्रयास से पूरे देश में ऑनलाइन परीक्षा की व्यवस्था लागू हो गई है। दैनिक भास्कर से बातचीत में स्कूल शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव डॉक्टर आलोक शुक्ला ने कहा, स्कूलों की परीक्षा में अभी ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा है। कोरोना का प्रकोप कम हो गया है, ऐसे में स्कूल भी खुलेंगे और परीक्षाएं भी सामान्य तौर पर ली जाएंगी। लोक शिक्षण के संचालक सुनील कुमार जैन ने बताया, उनकी ओर से ऐसा कोई निर्देश जारी नहीं हुआ है जिसमें परीक्षाएं ऑनलाइन आयोजित करने की बात कही गई हो। ठीक है, संयुक्त संचालक के पत्र पर रोक। तो देख सकते हैं, लोक शिक्षण संचालक सुनील कुमार जैन ने कहा, एक स्कूल के संदर्भ में मांग आई थी, उन्होंने इस तरह का प्रस्ताव शासन को भेजा है। संयुक्त संचालक को भी यही बात, यही बताया गया था। फिलहाल संयुक्त संचालक ने जो पत्र जारी किया था उस पर रोक लगा दी गई है। परीक्षा को ऑनलाइन या ऑफलाइन कराने का फैसला शासन को लेना है। तो फ्रेंड्स, यह जो पत्र है वह संयुक्त संचालक शिक्षा संभाग बिलासपुर के द्वारा सेंट फ्रांसिस उच्चतर माध्यमिक विद्यालय बिलासपुर को भेजा गया था, जिसमें संयुक्त संचालक जी का कहना था कि संचालक महोदय के निर्देशानुसार स्थानीय परीक्षाएं ऑनलाइन लिया जाए। परंतु संचालक महोदय और शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव जी का कहना है कि स्कूलों की परीक्षाओं में अभी ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा है, यानी ऑनलाइन परीक्षा नहीं ली जाएगी। और फिलहाल अभी संयुक्त संचालक जी ने जो पत्र जारी किया था उस पर रोक लगा दी गई है। तो फ्रेंड्स, यह न्यूज़ तो स्थानीय परीक्षाओं को लेकर था। बोर्ड क्लास की परीक्षा माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर पर डिपेंड करता है और वो तो यह परीक्षा फिलहाल ऑफलाइन ही लेने जा रही है। अगर कोई न्यूज़ आती है CG board exam को लेकर तो आपके लिए वीडियो बना दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा के रखना है ताकि जब भी वीडियो हम अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिले। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you friends.